हेलो बच्चों, आज हम इस वीडियो में यह देखने वाले हैं कि संचय व अवितरित लाभ का लेखांकन किस प्रकार से किया जाना है। Means accounting for the reserves and accumulated profit. जब विद्यमान साझेदार के लाभ विभाजन अनुपात में परिवर्तन होता है तो इस दशा में यह देखा जाता है कि दायित्व पक्ष में जो भी दर्शाए गए संचय व अवितरित लाभ के लेखांकन किस प्रकार से किया जाना है, या फिर हम यह बोल सकते हैं कि उनके पूंजी खातों में किस प्रकार से हस्तांतरित किया जाता है। इसमें दो दो विधियां होती हैं जिससे हम की accounting for the accumulated profit और संचय की एंट्रीज कर सकते हैं। सबसे पहली वाली स्थिति यह है कि यदि दायित्व पक्ष में संचय व अवितरित लाभ दिया हो तो उनको साझेदार के पूंजी खाते में हस्तांतरित किया जाए। सबसे पहली वाली एंट्री हो जाएगी संचय व अवितरित लाभ के हस्तांतरण पर। उसमें एंट्रीज इस प्रकार से होगी: reserves account debit, profit and loss account debit, workman's compensation account debit to old partners capital account. वैसे ही दूसरी एंट्री होगी अगर अवितरित हानि है तो उस केस में to old partners capital account debit to profit and loss account. अब हम देखते हैं कि यदि अवितरित लाभ व संचय दिया है और उनको हम अगर पूंजी खाते में नहीं दर्शाएं, जब वर्तमान साझेदार स्थिति विवरण में दर्शाए गए संचय व अवितरित लाभ का अवितरित रहने देने का निर्णय करते हैं तो उस स्थिति में भी समायोजन प्रविष्टियां की जाती हैं। इस स्थिति में लाभ पाने वाला साझेदार लाभ अनुपात में डेबिट तथा त्याग करने वाला साझेदार त्याग अनुपात में क्रेडिट किया जाता है। यहाँ पर जनरल एंट्रीज इस प्रकार से होगी: gaining partners capital account debit to sacrificing partners capital account. अब हम यहाँ पर देखेंगे कि ये एंट्रीज होने के बाद इनको हम पूंजी खाते में किस प्रकार से हस्तांतरित करते हैं।
अ, ब व स एक फर्म में साझेदार हैं जो लाभ हानि को चार अनुपात तीन अनुपात दो के अनुपात में बांटते हैं। एक अप्रैल 2018 में उन्होंने लाभ हानि को समान रूप में बांटने का निर्णय लिया। उस तिथि को उनकी पुस्तकों में सामान्य संचय में एक लाख अस्सी हज़ार रुपये व कर्मचारी क्षतिपूर्ति कोष में साठ हज़ार रुपये थे। लाभ हानि खाते में क्रेडिट शेष पैंतालीस हज़ार रुपये थे। उपरोक्त के संबंध में जनरल प्रविष्टियाँ कीजिए, जबकि इन खातों के शेष साझेदारों के पूंजी खाते में हस्तांतरित कर दिए जाते हैं।
अब जैसे कि इस सवाल में दिया है अ, ब और स एक फर्म में साझेदार हैं जो अपने लाभ हानि के अनुपात को चार अनुपात तीन अनुपात दो में बांटते हैं। एक अप्रैल 2018 को यह तय किया गया था कि इसमें जो भी सामान्य संचय दिया हुआ है एक लाख अस्सी हज़ार और कर्मचारी क्षतिपूर्ति मीन्स वर्कमैन कंपनसेशन जो साठ हज़ार दिया है और उसके अलावा लाभ हानि खाते का क्रेडिट शेष मतलब प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का जो क्रेडिट शेष है वो इसमें 45,000 दिया है जो कि इसको अनुपात में बांटकर साझेदार के पूंजी खाते में हस्तांतरित करना है। तो इससे संबंधित हमको करनी है इसमें जनरल एंट्रीज मतलब पूंजी प्रविष्टि और इसका जो भी शेष है उसको हम ट्रांसफर करेंगे कहाँ, साझेदारों के पूंजी खाते में। तो सबसे पहले हम इसमें देखेंगे कि गणना किस प्रकार से करना है, मीन्स वर्किंग नोट कैसे बनाना है। सामान्य संचय, सामान्य संचय यहाँ पर दिया है एक लाख अस्सी हजार, उसको हम डिवाइड करेंगे चार अनुपात तीन अनुपात दो में। तो एक लाख अस्सी हजार इंटू फोर अपॉन नाइन, चार बटे नौ करेंगे तो कैलकुलेशन करने के बाद यह आ जाएगा अस्सी हजार अ का। ब का करेंगे एक लाख अस्सी हजार इंटू थ्री अपॉन नाइन, जब इसका कैलकुलेशन करेंगे तो ये आ जाएगा साठ हजार। और वैसे ही जब हम स का कैलकुलेशन करेंगे एक लाख अस्सी हजार इंटू टू अपॉन नाइन, जब इसको किया जाएगा तो ये हो जाएगा फोर्टी थाउजेंड। ये जो कैलकुलेशन था ये सामान्य संचय मीन्स जनरल रिजर्व का था। अब हम देखते हैं कि इसमें कर्मचारी क्षतिपूर्ति मीन्स वर्कमैन कंपनसेशन का कैलकुलेशन कैसे करना है। अ का अब यहाँ पे दिया है वर्कमैन कंपनसेशन सिक्सटी थाउजेंड, मतलब कर्मचारी क्षतिपूर्ति की जो राशि दी है वो है साठ हजार, तो sixty thousand into four upon nine A के लिए करेंगे। जब इसका कैलकुलेशन करेंगे तो ये हो जाएगा twenty six thousand six hundred and sixty seven. Same वैसे ही बी के लिए करेंगे, बी का हो जाएगा sixty thousand into three upon nine, जब इसका कैलकुलेशन करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड। सेम वैसे ही सी का करेंगे, स का करेंगे तो उस केस में हो जाएगा sixty thousand into two upon nine, thirteen thousand three hundred and thirty three. इस प्रकार से वर्कमैन कंपनसेशन कर्मचारी क्षतिपूर्ति की गणना की जाएगी। लास्ट में तीन दिया था और एक है उसमें लाभ हानि खाता जो कि क्रेडिट शेष है, उसका कैलकुलेशन इसमें लाभ हानि खाते का जो शेष दिया है वो है 45,000। जब 45,000 को हम तीनों में डिवाइड करेंगे चार अनुपात तीन अनुपात दो, तो 45,000 इंटू फोर अपॉन नाइन, जब इसका कैलकुलेशन होगा तो ये 20,000 हो जाएगा ए के लिए। ब में आ जाएगा, बी के लिए हो जाएगा 45,000 इंटू थ्री अपॉन नाइन, इसका कैलकुलेशन करने के बाद ये हो जाएगा 15,000। वैसे ही स मीन सी के लिए होगा 45,000 इंटू टू अपॉन नाइन, जब इसका कैलकुलेशन करेंगे तो ये हो जाएगा 10,000। ये कैलकुलेशन था लाभ हानि के क्रेडिट शेष का।
अब इससे संबंधित हम जनरल एंट्रीज देखते हैं कैसे करना है। एक होगा जनरल रिजर्व के लिए, उसके बाद होगा वर्कमैन कंपनसेशन के लिए और थर्ड होगा प्रॉफिट एंड लॉस क्रेडिट शेष के लिए। सबसे पहले होगा जनरल रिजर्व, मतलब सामान्य संचय की जो जनरल एंट्रीज होगी वो होगा सामान्य संचय खाता विकलन एक लाख अस्सी हजार, अ के पूंजी खाते से अस्सी हजार, ब के पूंजी खाते से साठ हजार और स के पूंजी खाते से चालीस हजार। Means general reserve account debited one lakh eighty thousand, to A's capital account eighty thousand, to B's capital account sixty thousand and to C's capital account forty thousand. अब हम देखते हैं कि कर्मचारी क्षतिपूर्ति खाते की जनरल एंट्रीज कैसी होगी, मतलब वर्कमैन कंपनसेशन की एंट्रीज कैसी होंगी। कर्मचारी क्षतिपूर्ति खाता विकलन साठ हजार, अ के पूंजी खाते से twenty six thousand six hundred and sixty seven, ब के पूंजी खाते से बीस हजार, स के पूंजी खाते से thirteen thousand three hundred and thirty three। मतलब workman compensation account debit sixty thousand, to A's capital account twenty six thousand six hundred and sixty seven, to B's capital account twenty thousand, to C's capital account thirteen thousand three hundred and thirty three. अब लास्ट में हम देखेंगे लाभ हानि खाते का जो शेष था, मतलब प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का जो क्रेडिट शेष था, उसकी एंट्रीज किस प्रकार से होगी। लाभ हानि खाता विकलन पैंतालीस हजार, अ के पूंजी खाते से बीस हजार, ब के पूंजी खाते से पंद्रह हजार, स के पूंजी खाते से दस हजार। Profit and loss account debited forty five thousand, to A's capital account twenty thousand, to B's capital account fifteen thousand, to C's capital account ten thousand. तो इस प्रकार से तीनों के एंट्रीज की जाएगी जिसको हम ट्रांसफर करेंगे साझेदारों के पूंजी खाते में।
राम व श्याम लाभ हानि को समान अनुपात में बांटते हैं। उन्होंने लाभ हानि को तीन अनुपात दो के अनुपात में बांटना निश्चय किया। फर्म की ख्याति, जिसकी पुस्तकों में कोई खाता नहीं है, दस हजार रुपये मूल्यांकन किया गया। सामान्य संचय पुस्तकों में आठ हजार रुपये है। आप उपयुक्त के संबंध में आवश्यक लेखें कीजिए।
अब जैसे इस सवाल में दिया है कि राम और श्याम दो साझेदार हैं, इनका पुराना अनुपात है एक अनुपात एक, जिसमें वो अपने लाभ को बांटते थे। फिर उसके बाद उन्होंने ये तय किया कि नए अनुपात में बांटेंगे जो होगा तीन अनुपात दो। तो सबसे पहले हम इसमें ये देखेंगे कि कौन सा जो पार्टनर है, जो साझेदार है, जो अपने अनुपात को त्याग करेगा और कौन सा ऐसा साझेदार है, पार्टनर्स हैं, जो लाभ का, जिसको लाभ का अनुपात मिलेगा। तो इसमें दिया गया है कि हमको ये निकालना है कि लाभ का अनुपात किस में जाएगा और त्याग का अनुपात किसमें जाएगा। इसका कैलकुलेशन इस प्रकार से किया जाएगा।
राम का देखते हैं, राम का दिया है एक बटे दो पुराना अनुपात, उसमें से हम नए अनुपात को घटाएँगे, ये होगा तीन अनुपात पाँच। जब इसका कैलकुलेशन किया जाएगा तो ये हो जाएगा पाँच माइनस सिक्स, मतलब five minus six upon ten, और ये आएगा माइनस वन में आएगा माइनस वन अपॉन टेन, मतलब ये कि ये गेनिंग रेशियो है, मीन्स कि लाभ का अनुपात होगा ये। और उसके बाद श्याम का देखते हैं, श्याम का हो जाएगा एक बटे दो माइनस टू अपॉन फाइव, जब इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो ये हो जाएगा five minus four upon ten equals to one upon ten. तो ये प्लस में आ रहा है इसलिए ये त्याग का अनुपात होगा, मीन्स सैक्रिफाइसिंग रेशियो होगा। अब इस क्वेश्चन में एक चीज और दिया है, ख्याति और संचय। तो ख्याति और संचय का कैलकुलेशन इस रेशियो में ही हमको इन दोनों में बांटना है। तो यहाँ पर एक ख्याति की राशि दी हुई है दस हजार, मतलब गुडविल अमाउंट दिया है दस हजार, जनरल रिजर्व दिया है एट थाउजेंड, मतलब कि संचय जो दिया है सामान्य संचय वो दिया है आठ हजार। जब दोनों को जोड़ेंगे तो टोटल ये आ जाएगा वन एटीन थाउजेंड, जोड़ने के बाद दोनों का आ जाएगा एटीन थाउजेंड। अब इस एटीन थाउजेंड को हम डिवाइड करेंगे राम में और श्याम में, और यहाँ देखा जाएगा कि कौन सा गेनिंग पार्टनर है और कौन सा सैक्रिफाइसिंग पार्टनर होगा। राम का यहाँ दिया हुआ है कि वो गेनिंग पार्टनर है, तो राम का हो जाएगा eighteen thousand into one upon ten. जब इसका कैलकुलेशन होगी, इसका जब गणना किया जाएगा तो ये हो जाएगा एटीन हंड्रेड, जो कि गेनिंग पार्टनर है, मतलब लाभ पाने वाला पार्टनर, साझेदार। उसके बाद श्याम, श्याम का भी वैसे ही होगा eighteen thousand into one upon ten, ये भी हो जाएगा एटीन हंड्रेड, ये प्लस में है इसलिए ये सैक्रिफाइसिंग पार्टनर होगा, या हम इसको बोल सकते हैं कि त्याग करने वाला साझेदार। अब इसकी जनरल एंट्रीज हम देखते हैं किस प्रकार से की जाएगी। राम विकलन 1800, श्याम के पूंजी खाते से 1800, मतलब Ram's capital account 1800 to Shyam's capital account 1800।
का पूंजी खाता।
तो इस क्वेश्चन को इस प्रकार से बनाया जाएगा। संपत्ति व दायित्वों का पुनर्मूल्यांकन के लेखे means accounting for the revaluation of assets and liabilities. जब लाभ अनुपात हो जाता है, लाभ अनुपात में जब परिवर्तन होते हैं विद्यमान साझेदारों के, उस स्थिति में समस्त संपत्ति एवं दायित्वों का पुनर्मूल्यांकन किया जाता है। मतलब रिवैल्यूएट, रिवैल्यूएशन जो मूल, जो उसके वैल्यूज होते हैं, रिवैल्यूएशन वैल्यूज जो होते हैं, उसमें ही स्थिति विवरण में दर्शाया जाता है। इस स्थिति में कुछ संपत्तियों के मूल्य ज़्यादा रहते हैं तो कुछ संपत्तियों के मूल्य कम रहते हैं। इस प्रकार से जितने भी साझेदार फर्म में हैं उनको सही स्थिति का ज्ञान नहीं हो पाता है या सही स्थिति वो नहीं जान पाते हैं कि कौन सी संपत्ति का मूल्य बढ़ा है या कौन सी संपत्ति का मूल्य घटा है। तो यहाँ पर यह आवश्यक हो जाता है कि समस्त जितने भी संपत्ति और दायित्व हैं उनका पुनर्मूल्यांकन किया जाए, मतलब उनको फिर से मूल्यांकित किया जाए और उनको नए स्थिति विवरण में दर्शाया जाए। तो इस स्थिति में भी दो प्रकार से पुनर्मूल्यांकन संपत्तियों का और दायित्वों का किया जाता है।
सबसे पहले उसमें यह है कि जब संपत्ति और दायित्व मूल्यों में हुए परिवर्तन को दर्शाया जाए, अर्थात पुनर्मूल्यांकन लेखा बनाकर उनका लाभ हानि ज्ञात किया जाए। और दूसरी स्थिति यह होती है कि जब संपत्ति व दायित्व में हुए परिवर्तन को नहीं दर्शाया जाए, अर्थात मूल्यों में बड़े प्रभाव से समायोजन प्रविष्टि के द्वारा हल किया जाए, उस स्थिति में हम यह देखेंगे कि पुनर्मूल्यांकन खाते भी बनाया जाता है और पुनर्मूल्यांकन लेखा भी किया जाता है, जिसमें बाजार मूल्य से ही दर्शाए जाते हैं संपत्ति और दायित्व को। तो वहाँ पर इस प्रकार से उसकी एंट्रीज की जाएगी। सबसे पहले संपत्ति का मूल्य अगर बढ़ा है, अगर संपत्ति का मूल्य बढ़ रहा है, उस स्थिति में हो जाएगा कि assets account debit to revaluation accounts. और अगर सेकेंड एंट्रीज होगी, अगर संपत्ति का मूल्य घट रहा है, उस स्थिति में हो जाएगा revaluation account debit to assets account. ये थी एसेट्स की एंट्री। अगर संपत्ति बढ़ रहे हैं और घट रहे हैं तो अब हम देखते हैं कि अगर दायित्व में कमी आने पर, अगर दायित्व में किसी प्रकार से कमी आ रही है तो उस स्थिति में उसकी एंट्री होगी liabilities account debit to revaluation account. और उसी केस में यदि दायित्व में वृद्धि हो रही है, दायित्व में वृद्धि आने पर उस स्थिति में होगी revaluation account debit to liabilities account. अब यहाँ पर संपत्ति बढ़े, बढ़ने और घटने पर एंट्री किए हैं, सेम वैसे ही हम दायित्व के भी बढ़ने और घटने पर एंट्री किए हैं। उसके बाद ये देखा जाएगा कि रिवैल्यूएशन अकाउंट में प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है, तो उस केस में उसकी जो एंट्रीज होंगी, मतलब पुनर्मूल्यांकन में लाभ होने पर एंट्रीज हो जाएंगी revaluation account debit to old partners capital account. मतलब ये कि जो भी ओल्ड पार्टनर्स के जो, अ, ओल्ड पार्टनर्स जितने भी हैं उनमें अनुपात में, उनमें जो पुराना अनुपात है उस अनुपात में सारे की सारे जो भी प्रॉफिट्स आ रहे हैं उसको डिवाइड किया जाएगा। और अगर वैसे ही अगर पुनर्मूल्यांकन से हानि हो रही है उस स्थिति में हो जाएगी old partners capital account debit to revaluation account. Same इसमें भी ओल्ड पार्टनर्स में जब डिवाइड होगा तो वो पुराने अनुपात में ही डिवाइड होगा। तो इस प्रकार से पुनर्मूल्यांकन की एंट्रीज की जाएंगी। अब हम यहाँ पे देखेंगे कि पुनर्मूल्यांकन खाते का प्रारूप किस प्रकार से बनाया जाता है। मतलब ये कि पुनर्मूल्यांकन का प्रारूप, प्रोफार्मा ऑफ रिवैल्यूएशन अकाउंट। सबसे पहले हम डेबिट साइड का लेंगे, जिसमें यह दिया रहता है कि संपत्तियों के मूल्य में कमी, अगर संपत्तियों के मूल्यों में किसी प्रकार से कमी आती है तो उस केस में उसको डेबिट साइड में लिखा जाएगा, जैसे कि हमने जनरल एंट्रीज में देखी थी। सेकंड हो जाएगी दायित्व के मूल्यों में वृद्धि। अगर दायित्व के मूल्यों में किसी प्रकार से भी वृद्धि आती है तो वो डेबिट साइड में आ जाएगा। उसके अलावा अपलिखित दायित्व, कोई भी ऐसा दायित्व है जो नहीं, जिसको नहीं लिखना है, जिसको अपलेखित करना है, तो उस केस में उसको डेबिट साइड में लिखा जाएगा। अब हम देखते हैं क्रेडिट साइड का।
संपत्तियों के मूल्यों में वृद्धि, अगर संपत्तियों के मूल्यों में किसी प्रकार से वृद्धि होती है तो उस केस में उसको क्रेडिट साइड में लिखा जाएगा। सेम वैसे ही अगर दायित्व के मूल्यों में किसी प्रकार से कमी आती है, दायित्व के मूल्यों में किसी प्रकार से अगर कमी आएगी तो उसको हम क्रेडिट साइड में लिखेंगे। थर्ड आ जाएगा कि अपलिखित जितने भी संपत्ति हैं जिनको रिटर्न ऑफ करना है, जितने भी जिनको जिसकी रिकॉर्ड, जिसको हमको रिकॉर्ड नहीं करना है उसको हम लिखेंगे क्रेडिट साइड में, जितनी भी संपत्तियां हैं उसको हम अपलिखित करेंगे। अब लास्ट में हम देखते हैं कि अगर पुनर्मूल्यांकन से हमको किसी प्रकार से लाभ होता है, अगर लाभ हो रहा है तो उस केस में डेबिट साइड में आ जाएगा पुनर्मूल्यांकन से लाभ जो कि पुराने साझेदारों के पूंजी खाते में हस्तांतरित किया जाता है। और अगर हानि होती है तो पुनर्मूल्यांकन से जो भी हानि होगी वो साझेदारों के पूंजी खाते में हस्तांतरित किया जाएगा उनके ओल्ड रेशियो में, ना कि न्यू रेशियो में किया जाएगा। आइए इसी प्रोफार्मा को हम इंग्लिश में एक बार देखते हैं। सबसे पहले आ जाएगा to decrease in the value of assets, to increase in the value of liabilities, to unrecorded liabilities. Credit side में आ जाएगा by increase in the value of assets, by decrease in the value of liabilities, by unrecorded assets. अगर किसी प्रकार से हमको, अगर हमको पुनर्मूल्यांकन से लाभ होता है उस केस में आ जाएगा to profit transfer to partners capital account in their old ratio. और अगर हमको लॉस होगा पुनर्मूल्यांकन से तो उस केस में हो जाएगा by loss transfer to old, to old partners capital account in their old ratio. तो इस प्रकार से पुनर्मूल्यांकन का जो भी प्रोफार्मा है वो बनेगा। अब हम देखते हैं कि संपत्ति व दायित्व को अगर हम पुस्तक में नहीं दर्शाएं तो उस केस में जनरल एंट्रीज किस प्रकार से होगी। अगर साझेदारी में यह दिया है कि हमको संपत्ति और दायित्व का जो भी पुनर्मूल्यांकन हुआ है, जो भी लाभ हानि साझेदार में हुआ है, उसको अगर पुस्तक में नहीं दर्शाना है तो पुनर्गठित फर्म में जो भी संपत्ति व दायित्व है उसको पुराने मूल्य में ही लिखा जाता है। उस केस में उसकी जनरल एंट्रीज इस प्रकार से हो जाएगी, gaining partners capital account debited to sacrificing partners capital account.
अ, ब एवं स एक फर्म में साझेदार थे तथा एक अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में लाभ बांटते थे। 31 मार्च 2018 को उनका स्थिति विवरण अग्र प्रकार था। दायित्व लेनदार पचास हजार, देय बिल बीस हजार, सामान्य संचय तीस हजार, पूंजी अ एक लाख, ब पचास हजार, स पच्चीस हजार, संपत्तियां भूमि पचास हजार, भवन पचास हजार, प्लांट एक लाख, स्टॉक चालीस हजार, देनदार तीस हजार, बैंक पाँच हजार।
एक अप्रैल 2018 को अ, ब व स ने लाभ बराबर बांटने का निर्णय लिया। इसके लिए यह समझौता हुआ कि अ, फर्म की ख्याति का मूल्यांकन एक लाख पचास हज़ार किया गया। ब, भूमि का मूल्यांकन अस्सी हज़ार पर किया जाए तथा भवन पर छः प्रतिशत मूल्यह्रास लगाया जाए। स छः हज़ार रुपये के लेनदार दावा प्रस्तुत नहीं करेंगे, अतः इन्हें अपलेखित कर दिया जाना चाहिए। पुनर्मूल्यांकन खाता, साझेदारों के पूंजी खाते तथा पुनर्गठित फर्म का स्थिति विवरण तैयार कीजिए।
अब जैसे इस सवाल में दिया है कि अ, ब, स एक फर्म में साझेदार हैं जो अपने लाभ अनुपात को बांटते हैं, उनका अनुपात जो है वो एक अनुपात दो अनुपात तीन। अब इसमें स्थिति विवरण दी है और कुछ समायोजन भी दिया है। तो समायोजन का जो भी कैलकुलेशन है, जो भी वर्किंग नोट है, वो हम यहाँ बनाएँगे। सबसे पहले समायोजन में यह बोला गया है कि ख्याति का जो मूल्यांकन है वो एक लाख पचास हज़ार किया गया है। तो यह जो ख्याति का मूल्यांकन है ये तीनों का है, तो तीनों को, तीनों के अनुपात में हम ख्याति को बांटेंगे। तो सबसे पहले हम कैलकुलेशन करेंगे ख्याति का। ख्याति दिया है यहाँ, अनुपात यहाँ दिया है अ, ब और स का एक अनुपात दो अनुपात तीन। अब यहाँ पे ख्याति भी दी हुई है, ख्याति दी हुई है एक लाख पचास हज़ार। अब इस एक लाख पचास हज़ार को हम तीनों में बांटेंगे, तीनों के अनुपात में। तो सबसे पहले अ का निकालेंगे, अ का हो जाएगा एक लाख पचास हज़ार multiply by one upon six. तो ये जब कैलकुलेशन करेंगे तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। बी का देखते हैं, बी का हो जाएगा one lakh fifty thousand into two upon six. जब इसका कैलकुलेशन किया जाएगा तो ये हो जाएगा फिफ्टी थाउजेंड जो बी की ख्याति होगी। सेम वैसे ही सी की करेंगे, सी का हो जाएगा one lakh fifty thousand into three upon six. जब इसका कैलकुलेशन करेंगे तो ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड जो होगी सी की ख्याति। अब सेकंड इसमें जो समायोजन दिया है वो यह बोला है कि जो भी भूमि है, लैंड है, उसको पुनर्मूल्यांकित किया गया है अस्सी हज़ार में, जबकि पुराने वाले बैलेंस शीट में यह दिया है कि लैंड की जो वैल्यू है, भूमि का जो मूल्य है वो है पचास हज़ार और पुनर्मूल्यांकन किया गया है मतलब एटी थाउजेंड बता रहा है। It means कि थर्टी थाउजेंड का जो है वृद्धि बता रहा है, उसमें तीस हज़ार की वृद्धि बताई जा रही है। तो जब एटी थाउजेंड में से जब हम फिफ्टी थाउजेंड को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, थर्टी थाउजेंड आ जाएगा, जो होगा वृद्धि, मतलब संपत्ति में वृद्धि, इंक्रीज इन एसेट्स बोल सकते हैं हम इसको। इसके बाद थर्ड इसमें बोला गया है क्वेश्चन में समायोजन में कि भवन, भवन पर छः प्रतिशत का हास लगाना है, मतलब कि उसमें सिक्स परसेंट का डेप्रिसिएशन लगाना है। तो हम उसका डेप्रिसिएशन निकालेंगे सबसे पहले।
डेप्रिसिएशन कैसे निकालेंगे? भवन की वैल्यू कितनी दी है? फिफ्टी थाउजेंड दी है। डेप्रिसिएशन हमको निकालना है सिक्स परसेंट, तो fifty thousand into six upon hundred, इसको कैलकुलेशन करने के बाद थ्री थाउजेंड जो है वो उसका डेप्रिसिएशन होगा। ये हो गए कैलकुलेशंस तीनों समायोजन के। अब हम देखते हैं कि रिवैल्यूएशन अकाउंट कैसे बनाना है। सबसे पहले बनेगा रिवैल्यूएशन अकाउंट, उसके बाद बनेगा, अ, साझेदारों का पूंजी खाता मतलब पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, और लास्ट में बनेगा बैलेंस शीट, नया स्थित-, अ, नया स्थिति विवरण या न्यू बैलेंस शीट इसको बोल सकते हैं। तो हम सबसे पहले बनाएंगे रिवैल्यूएशन अकाउंट। रिवैल्यूएशन अकाउंट में सब, हम ये देखेंगे कि एसेट्स में कहाँ इंक्रीज हुआ था, मतलब संपत्ति में जो इंक्रीज हुआ था उसकी एंट्री हम कैसे करेंगे। तो ये हो जाएगा क्रेडिट साइड, हो जाएगा by land account thirty thousand, thirty thousand वो इसलिए कि उसमें दिया था फिफ्टी थाउजेंड और जब इसको रीवैल्यूड कर रहे हैं, जब इसका पुनर्मूल्यांकित किया जा रहा है तो वो अस्सी हज़ार है। तो ये हो जाएगा thirty thousand by land account thirty thousand. अब बिल्डिंग में जाएंगे जिसमें डेप्रिसिएशन करना है, मतलब टू बिल्डिंग अकाउंट थ्री थाउजेंड का जो डेप्रिसिएशन निकाले थे कैलकुलेशन करके वो आ जाएगा डेबिट साइड में टू बिल्डिंग अकाउंट थ्री थाउजेंड। अब क्वेश्चन में एक चीज़ और बोला गया है कि जितने भी लेनदार हैं, क्रेडिटर्स हैं, उनको अपलिखित करना है, मतलब उनको रिटर्न ऑफ करना है। तो ये हो जाएगा दायित्व में कमी, तो उस केस में हम उसको क्रेडिट में लिखेंगे बाय क्रेडिटर्स अकाउंट सिक्स थाउजेंड, क्योंकि सिक्स थाउजेंड के जो भी अमाउंट है उसको रिटर्न ऑफ करना है, उसको अपलिखित करना है। अब ये तीन एंट्रीज आ गई हैं रिवैल्यूएशन अकाउंट में। अब हम देखते हैं इसमें प्रॉफिट निकलेगा कि लॉस निकलेगा। जब इधर का टोटल करेंगे तो ये हो जाएगा थर्टी सिक्स थाउजेंड और जब हम डेबिट साइड का टोटल कर रहे हैं तो ये खाली थ्री थाउजेंड हो रहा है, मतलब डेबिट साइड में कमी हो रही है। जब कमी होती है तो वो प्रॉफिट में जाता है रिवैल्यूएशन अकाउंट में। तो जितनी भी कमी है, मतलब थर्टी थ्री थाउजेंड की कमी आएगी, जिसको हम तीनों में जो भी रेशियो दिया है क्वेश्चन में उसके हिसाब से उसको डिवाइड करेंगे। जब डिवाइड किया जाएगा थर्टी थ्री थाउजेंड को वन रेशियो, टू रेशियो और three, one is to two is to three के रेशियो में जब हम उसको डिवाइड करेंगे तो ए में आ जाएगा, मतलब कि उसके बाद की जो एंट्री होगी लास्ट में वो होगी to profit and loss account, to A's capital account, to B's capital account और टू सीज कैपिटल अकाउंट। जब इन तीनों का कैलकुलेशन किया जाएगा रेशियो में one is to two is to three के रेशियो में, तो ए में आ जाएगा फिफ्टी फाइव हंड्रेड या फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड, बी में आ जाएगा इलेवन थाउजेंड और सी में आ जाएगा सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो इस प्रकार से रिवैल्यूएशन अकाउंट बनेगा। अब इसके बाद हम देखेंगे कि पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट कैसे बनेंगे, क्योंकि इसका ही जो प्रॉफिट है रिवैल्यूएशन का वो ट्रांसफर कहाँ होगा, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में। पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में सबसे पहले प्रोफार्मा बनेगा जिसमें तीनों ए, बी और सी तीनों पार्टनर्स के अलग-अलग कॉलम्स बनेंगे।
पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में सबसे पहले आ जाएगा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट का जो भी बैलेंस दिया है बैलेंस शीट में, मतलब पुराना बैलेंस जो भी है जो कैरी फॉरवर्ड होगा, तो ये आ जाएगा by balance brought down 1 lakh A में, बी में आ जाएगा 50,000 और सी में आ जाएगा 25,000। फिर उसके बाद जनरल रिजर्व्स दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो जनरल रिजर्व्स आ जाएगा 5,000, 10,000 और 15,000। ये सब डिवाइड हो रहे हैं रेशियो में, one is to two is to three के रेशियो में। उसके बाद जो भी गुडविल हमने बनाया था, गुडविल का जो कैलकुलेशन हुआ था वर्किंग नोट में, जिसमें एक में आया था 25,000, ए में आया था 25,000, बी में आया था 50,000 और सी में आया था 75,000। तो by goodwill account 25,000, 50,000 and 75,000। उसके बाद आ जाएगा रिवैल्यूएशन अकाउंट का जो भी प्रॉफिट, जो अभी जस्ट अभी बनाया था रिवैल्यूएशन अकाउंट का प्रॉफिट जो भी है, बाय रिवैल्यूएशन अकाउंट 5,500, 11,000 और 16,500 सी में आएगा। तो ये सारी एंट्रीज होंगी क्रेडिट साइड की। अब देखते हैं पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में डेबिट साइड में कौन से एंट्रीज होंगी। टू गुडविल रिटर्न ऑफ, पुराना जो गुडविल है उसको सबसे पहले रिटर्न ऑफ करेंगे, फिर जो गुडविल है उसको लिखते हैं। तो टू गुडविल रिटर्न ऑफ हो जाएगा 50,000, 50,000 एंड 50,000, तीनों में 50, 50, 50,000 जाएगा। अब क्रेडिट साइड का टोटल करेंगे तो क्रेडिट साइड में जो टोटल आ रहा है 1,35,500 ए में, बी में आ रहा है 1,21,000 बी में और सी में आ रहा है 1,31,500। और डेबिट साइड में कुछ भी नहीं है, खाली गुडविल जो रिटर्न ऑफ की है उसकी एंट्रीज हुई है। तो क्रेडिट साइड से डेबिट साइड का जब माइनस करेंगे तो बैलेंसिंग फिगर आएगा। बैलेंसिंग फिगर क्या हो जाएगा, बाय बैलेंस कैरिड डाउन, उसके बाद बैलेंसिंग फिगर ए का क्या हो जाएगा 85,500, बी का हो जाएगा 71,000 और सी का हो जाएगा 81,500। That means कि हम सी क्रेडिट साइड से जब डेबिट साइड को माइनस करेंगे तो बैलेंसिंग फिगर निकलेगा। तो इस प्रकार से बनेगा, अ, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। ये हो गया पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। अब हम लास्ट में देखेंगे कि इसका न्यू बैलेंस शीट किस प्रकार से बनेगा। जब भी बनाते हैं किसी भी, अ, फर्म का पूरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट तो उसमें प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनता है, फिर कैपिटल अकाउंट बनता है और उसके बाद फिर बनता है बैलेंस शीट। तो सबसे लास्ट में बनेगा new balance sheet. New balance sheet means कि जितनी भी एंट्रीज हुई हैं समायोजन मिलाकर, जितने भी, अ, प्रॉफिट्स ट्रांसफर हुए हैं वो सारे न्यू बैलेंस शीट में आ जाएगा। डेबिट साइड जो है वो आपका रहेगा लाइबिलिटीज और जो क्रेडिट साइड होगा वो होगा एसेट्स।
अब एसेट्स में चलते हैं। लैंड, लैंड में दिया था फिफ्टी थाउजेंड का लैंड था, मगर उसको जब रीवैल्यूड किया गया, मतलब जब उसको पुनर्मूल्यांकन में जब लिया गया तो वो हो गया एटी थाउजेंड। तो fifty thousand plus thirty thousand equals to eighty thousand. तो हम उसको जब लिखेंगे राशि के कॉलम में तो वो होगा एटी थाउजेंड। उसके बाद उसमें आएगा बिल्डिंग। बिल्डिंग में ये बोला गया था कि सिक्स परसेंट का डेप्रिसिएशन लगाना है। दैट मीन्स बिल्डिंग का रेट कितना था, फिफ्टी थाउजेंड। उसमें से अगर हम सिक्स परसेंट का डेप्रिसिएशन घटाते हैं, माइनस करते हैं, means fifty thousand minus three thousand, तो ये हो जाएगा फोर्टी सेवन थाउजेंड जो हम अमाउंट के कॉलम में लिखेंगे। उसके बाद उसमें प्लांट दिया है तो प्लांट में किसी प्रकार का कोई समायोजन नहीं था, तो जैसा प्लांट दिया हुआ है वैसे ही प्लांट यहाँ पे लिखा जाएगा। मतलब वन लाख जो भी था, एक लाख वो लिखा जाएगा प्लांट। उसके बाद है स्टॉक। स्टॉक में भी किसी प्रकार का कोई भी एडजस्टमेंट नहीं था, तो जितना भी उसमें दिया है उतना ही लिखा जाएगा। तो स्टॉक कितना था, फोर्टी थाउजेंड था, तो यहाँ भी फोर्टी थाउजेंड ही आएगा। उसके बाद डेटर्स, डेटर्स में भी किसी भी प्रकार का कोई समायोजन नहीं था, तो उसी प्रकार से यहाँ भी डेटर्स थर्टी थाउजेंड था, तो वो थर्टी थाउजेंड ही यहाँ पर लिखा जाएगा। लास्ट में है बैंक, किसी भी प्रकार का कोई एडजस्टमेंट नहीं था, तो जैसा वहाँ है वैसे ही यहाँ पे लिखेंगे, मतलब फाइव थाउजेंड वहाँ पे था तो फाइव थाउजेंड यहाँ भी आएगा। ये पूरे जो एंट्रीज हुए थे वो एसेट साइड के थे। अब बैलेंस शीट के क्रेडिट साइड में क्या आएंगे उसको देखते हैं। क्रेडिट में सबसे पहले था क्रेडिटर्स। क्रेडिटर्स में यह बोला गया था कि सिक्स थाउजेंड के जो क्रेडिटर्स हैं उनको रिटर्न ऑफ या अपलिखित करना है। तो टोटल क्रेडिटर्स वहाँ पे थे फिफ्टी थाउजेंड, तो फिफ्टी थाउजेंड में से जब सिक्स थाउजेंड को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा फोर्टी फोर थाउजेंड जो हम अमाउंट वाले कॉलम में लिखेंगे। और उस क्वेश्चन में और क्वेश्चन में दिया था बिल्स पेएबल। बिल्स पेएबल था ट्वेंटी थाउजेंड, उसमें किसी प्रकार का कोई एडजस्टमेंट नहीं था, तो उस केस में बिल्स पेएबल ट्वेंटी थाउजेंड था, तो पूरा की पूरा ट्वेंटी थाउजेंड हम अमाउंट के कॉलम में लिखेंगे। अब उसके बाद लास्ट में देखा जाएगा कैपिटल अकाउंट। कैपिटल अकाउंट कौन सा लिया जाएगा, जो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में हमने कैलकुलेशन किया था और जो बैलेंस आया था, तो उसी कैपिटल अकाउंट का जो अमाउंट है वो ही बैलेंस शीट में आएगा। मतलब सबसे पहले ए का था एटी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड, फिर बी का था सेवेंटी वन थाउजेंड, तो बी में आ जाएगा सेवेंटी वन थाउजेंड, और सी का था एटी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो एटी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड सी में आएगा। इन तीनों को टोटल करने के बाद जो बैलेंस शीट का जो फिगर है, मतलब टोटल लास्ट में जो टोटल है वो होगा थ्री लाख टू थाउजेंड, जो एसेट्स में भी आएगा टोटल करने के बाद और जो लाइबिलिटीज में भी टोटल करने के बाद आएगा थ्री लाख टू थाउजेंड। तो इस प्रकार से ये वाला सवाल बना जाएगा जिसमें कैलकुलेशंस भी है, रिवैल्यूएशन अकाउंट भी है, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट भी है और लास्ट में बैलेंस शीट भी है।